नमस्कार प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप सब? आशा करता हूं कि सब अच्छे होंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। आज हम करेंगे worksheet नंबर 72 यानी kriyakalap बहत्तर। ये 26 सितंबर 2020 की है। यहाँ पर बच्चे अपना नाम लिखेंगे, यहाँ पर अपना क्लास और सेक्शन और यहाँ पर अपने टीचर यानी अध्यापक का नाम लिखेंगे। हमारा आज का टॉपिक है me hu safai inspector. ठीक है, यानी आज आप एक इंस्पेक्टर बनने जा रहे हैं। इंस्पेक्टर कौन होता है? इंस्पेक्टर वो होता है जो अलग-अलग चीज़ों को चेक करता है कि वो ठीक है कि नहीं है, कोई दिक्कत आती है तो उसको ठीक करवाता है, यानी ध्यान देता है अलग-अलग चीज़ों पर। और आप कौन से इंस्पेक्टर बन रहे हैं? आप बन रहे हैं safai inspector. तो आप किस चीज़ के बारे में ध्यान देंगे? आप safai के बारे में ध्यान देंगे। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। आज हम इस worksheet को थोड़ा अलग से करेंगे। कैसे अलग करेंगे? पहले हम इसको नीचे से पढ़ेंगे। ठीक है, इस चित्र पर आते हैं। ऐसा क्यों सर? पहले हम इस चित्र को समझ लेते हैं, पढ़ लेते हैं, उसके बाद ही हम ऊपर वाले सवालों का जवाब देंगे। ठीक है, तो चलिए शुरू करते हैं। एक तरफ बना है वेट वेस्ट का koodedaan, ठीक है, यानी हरे रंग का koodedaan, यानी गीला कूड़ा जिसमें हम डालते हैं। एक तरफ बना है ड्राई वेस्ट का koodedaan जो कि नीले रंग का है, ठीक है, जिसमें हम सूखा कूड़ा डालते हैं। अब ये कौन से कूड़े हैं और ये अलग-अलग क्यों किए गए हैं, चलिए देखते हैं। सबसे पहले हम देखते हैं गीला कूड़ा यानी वेट वेस्ट। इसमें लिखा है हरे koodedaan में सब्जियों और फलों के छिलके, बचा खाना, गले सड़े फल एवं सब्जियां, फूल पत्ती आदि डाले जाते हैं। तो इस वाले koodedaan में यानी हरे koodedaan में हम क्या डालेंगे? हम इसमें डालेंगे गीला कूड़ा। और वो कौन सा होता है? वो कूड़ा होता है जैसे कि सब्जियों और फलों के छिलके जो बच जाते हैं, ठीक है, कोई अगर खाना बच जाता है तो वो भी क्या है, गीला कूड़ा है। या फिर गले सड़े फल हैं, ठीक है, या कोई बेकार सब्जी आ गई है तो वो सब क्या है, वो सब गीला कूड़ा है। इसके अलावा पेड़ों की जो पत्तियां टूट जाती हैं, ठीक है, फूल गिर जाते हैं, वो भी क्या है, वो सब गीला कूड़ा है। ठीक है, इस कचरे से खाद बनाई जा सकती है। ठीक है, इससे हम क्या बना सकते हैं, खाद। अब खाद क्या है? खाद देखो बेटा, खाद एक स्पेशल तरह की मिट्टी है जिसको हम अपने खेतों में या बगीचों में डालते हैं, जिससे कि क्या होता है, जिससे कि वो ज़मीन और ज़्यादा उपजाऊ हो जाती है। और ज़्यादा उपजाऊ होने का मतलब क्या है? उसका मतलब ये है कि उस ज़मीन में खाद डालने के बाद वहाँ पर उगाए हुए पेड़ पौधे या फसल जो भी आप वहाँ पर उगाएंगे वो और ज़्यादा अच्छे से उगेगा, क्योंकि खाद क्या होती है, खाद में पोषक तत्व होते हैं। ठीक है, और वो उनको कहाँ से मिलते हैं? वो उनको इन्हीं से मिलते हैं। किन से? ये सब्जियाँ और फलों के छिलके जो हैं, ठीक है, इनमें भी पोषक तत्व होते हैं। ठीक है, तो जब इनसे हम क्या बनाते हैं, खाद बनाते हैं, और उस खाद को हम मिट्टी में डालते हैं तो वो सारे पोषक तत्व उस मिट्टी में चले जाते हैं और उस मिट्टी में होने वाला पेड़ या पौधा बहुत ही अच्छा उगता है, ठीक है, फलाहार उगता है और उसमें बहुत सारे पोषक तत्व होते हैं। चलिए अब हम दूसरी तरफ चलते हैं। ये कह रहा है सूखा कूड़ा, यानी जिसके लिए हमें नीला dustbin चाहिए। नीले kudedan में सूखा कचरा जैसे कि कागज़, गत्ते, प्लास्टिक, कांच, पन्नी आदि डालते हैं। तो सूखा कूड़ा कौन सा हुआ? ये हो गया जैसे कि कागज़ हो गए, गत्ते हो गए, प्लास्टिक हो गया, कांच हो गया, पन्नी हो गई, ठीक है, ये सब किस में आते हैं? ये सब सूखा कूड़ा है। इस कचरे को इस्तेमाल कर फिर से नया सामान बनाया जा सकता है। यानी वो क्या कह रहा है कि इस कचरे को हम रिसाइकल भी कर सकते हैं या इससे कुछ नया बना सकते हैं। जैसे कि आपको याद होगा हमने थोड़े दिन पहले एक worksheet की थी जिसमें हमने एक बोतल काट के उसे एक पेन स्टैंड भी बनाया था। वो जो बोतल थी वो क्या था? वो एक सूखा कूड़ा था, सूखा कचरा था, जिसको हमने इस्तेमाल करके कुछ नया सामान बना लिया, ठीक है। तो ये सारे क्या हैं? ये सारे हैं सूखा कूड़ा और इसको हमें किस में डालना चाहिए? नीले dustbin में। इंग्लिश में हम इसको क्या बोलते हैं? ड्राई वेस्ट, यानी सूखा कूड़ा। तो अब हमें पता चल गया, क्या पता चल गया कि सर दो तरह के dustbin होते हैं। नंबर एक हरे वाले, जिसमें हम वेट वेस्ट यानी गीला कूड़ा डालते हैं, और नंबर दो होता है नीले वाले dustbin, जिसमें हम ड्राई वेस्ट यानी सूखा कूड़ा डालते हैं। वेट वेस्ट यानी गीले कूड़े का क्या होता है? उससे हम खाद बना सकते हैं, और सूखा कूड़ा यानी ड्राई वेस्ट से क्या होता है? इससे हम नया सामान बना सकते हैं, ठीक है, या इसको दोबारा हम इस्तेमाल कर सकते हैं। तो हमें अलग-अलग dustbin का, अलग-अलग koodedaan का पता चल गया, और जिस कौन से dustbin में हमें कौन सा सामान डालना चाहिए ये भी हमें पता चल गया। आइए अब ऊपर देखते हैं। अब वो कह रहा है आज आप बनेंगे safai inspector, यानी आज आप safai inspector बन गए हैं। अब इसलिए हमने पहले नीचे उसको पढ़ा था ताकि हमें ये पता हो कि हमें करना क्या है, क्योंकि अगर आपको ही नहीं पता होगा कि गीला कूड़ा सूखा कूड़ा कैसा होता है, हरा dustbin नीला dustbin कैसा होता है, तो आप दूसरों से क्या पूछेंगे, ठीक है। तो आइए आज अब हमने पढ़ लिया है, अब हम इंस्पेक्टर बन जाते हैं। कूड़ा कचरा प्रबंध से संबंधित कुछ सवालों के जवाब खोजिए, यानी आपको क्या करना है, आपको कुछ सवालों के जवाब यानी answers ढूंढने हैं। कौन से? इनके जवाब आपको अपने घर पर ही मिलेंगे, यानी आपको अपने घर में जितने सदस्य हैं, मम्मी पापा भाई बहन, उनसे ही आप पूछेंगे इन सब के जवाब। तो इंस्पेक्टर जी, यानी अब आप इंस्पेक्टर बन गए हैं क्योंकि आपने सारी पढ़ाई कर ली है कूड़े कचरे के प्रबंध के बारे में। हमें क्या करना है, पता लगाइए और बताइए। क्या पता लगाना है?
सबसे पहले पूछना है आपको अपने घर में कि आप घर का कूड़ा कहाँ फेंकते हैं। तो आप मम्मी पापा या भाई बहन या दादा दादी से पूछिए कि आप घर का कूड़ा कहाँ फेंकते हैं, और वो जहाँ भी फेंकते हैं उस जगह का नाम आपको यहाँ पर लिखना है। जैसे हो सकता है वो बताएं कि हम koodedaan में अपना कूड़ा फेंकते हैं, तो आप यहाँ पर koodedaan लिख देंगे। ठीक है, फिर आप पूछेंगे उनसे कि क्या आप गीला और सूखा कूड़ा अलग-अलग करते हैं। ठीक है, पहले तो आप पूछोगे कि उनको पता है कि नहीं पता है कि गीला कूड़ा और सूखा कूड़ा क्या-क्या होता है। ठीक है, अगर उनको नहीं पता है तो आप उनको बताओगे। कैसे बताओगे? अभी मैंने आपको बताया ना कि गीला कूड़ा और सूखा कूड़ा कौन सा होता है, वैसे ही आप उनको बताओगे। ठीक है, फिर आप उनसे पूछोगे कि क्या वो उनको अलग-अलग करते हैं। अगर करते हैं तो आप यहाँ पर हाँ लिखेंगे, नहीं तो नहीं लिखेंगे। फिर आते हैं हम प्रश्न तीन पर। फिर आप उनसे पूछेंगे कि क्या कभी आपने गीले कूड़े को किसी उपयोग में लिया है, अगर हाँ तो कैसे। तो ये आप उनसे पूछेंगे कि जो गीला कूड़ा होता है यानी बचा कुचा खाना हो गया या ख़राब फल सब्जी हो गए या सब्जियों के या फलों के छिलके हो गए, क्या आपने उनको किसी उपयोग में लिया है, क्या कोई इस्तेमाल किया है? अगर हाँ कहेंगे आपके घर पे तो आपको उनसे पूछना है कि उन्होंने कैसे किया है। ठीक है, तो इसका जवाब आप अपने घर वालों से पूछेंगे, मम्मी पापा से पूछेंगे। फिर आता है नंबर चार कि क्या आप जानते हैं कि गीले कूड़े से बढ़िया खाद भी बनाई जा सकती है। आपने तो पढ़ लिया कि खाद कैसे बनती है और क्या होती है खाद, तो अब आप अपने घर वालों से पूछेंगे कि क्या गीले कूड़े से बढ़िया खाद बनाई जाती है, ये उनको पता था कि नहीं पता था। अगर पता था तो आप हाँ लिखेंगे, नहीं पता था तो आप उन यहाँ पर नहीं लिखकर उनको बताएंगे कि गीले कूड़े से खाद कैसे बनती है। फिर हम पूछेंगे पांचवा प्रश्न, क्या पूछेंगे? घर को साफ रखने में किस किस का योगदान होना चाहिए। यहाँ पर हमें पता है कि घर को साफ रखने में सभी का योगदान होना चाहिए, यानी जितने भी आपके घर में सदस्य हैं सभी का योगदान होना चाहिए घर की safai में। सब अपना कूड़ा इकट्ठा करेंगे और उसको सही dustbin में, यानी या तो उसको हरे dustbin में अगर वो गीला कूड़ा है तो, नहीं तो नीले dustbin में अगर वो सूखा कूड़ा है तो, ठीक है, इनमें आपको डालना है। फिर वो पूछ रहा है कि क्या आपने कभी ऐसे koodedaan देखे हैं, एक हरा और एक नीला। तो अगर आपने देखे हैं तो आप यहाँ पर लिख सकते हैं हाँ। अगर आपने नहीं देखे तो मैं आपको कुछ चित्र दिखा देता हूँ। देखिए, जैसे ये एक बस स्टॉप पे लगा हुआ है, ठीक है, मेट्रो में भी लगे हुए होते हैं, मेट्रो के जो स्टेशन होते हैं उन पर। फिर आगे देखते हैं, सोचिए इनका रंग हरा और नीला ही क्यों रखा गया होगा। तो ये आप थोड़ा सा सोच के देखेंगे कि गीला कूड़ा जो है उसके dustbin का रंग हरा क्यों है। आप ये सोच कर देखिए कि गीले कूड़े में क्या-क्या सामान आता है, ठीक है, उसके हिसाब से क्या इस koodedaan का रंग हरा होना ठीक था, ठीक है। फिर आप इधर देखेंगे कि सूखे कूड़े में क्या-क्या सामान आता है और क्या उसके हिसाब से इसका रंग, इस koodedaan का रंग नीला होना ठीक था कि नहीं था, ये आप सोचेंगे।
आज की क्लास यहीं ख़त्म होती है। अगर आपके कोई डाउट्स हैं तो आप नीचे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। कल फिर मिलेंगे, कुछ नया सीखेंगे। तब तक के लिए thank you and जय हिंद।